जम्मू कश्मीर के लोगों ने नेशनल कानफरंस उनके गड़ बंदन को ज़्यादा सीटे दी है मैं उन्हें भी शुब कामराई देता हूँ वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मू कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें वोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टिया बन करके उबरी है मैं हर्याणा और जम्मू कश्मीर में जीत हासिन कलने वाले मैं सभी उमिद्वारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं हर्याणा और जम्मू कश्मीर की जन्ता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करता हूँ को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हर्याणा की ये जीत कायर करताओं के अथाद परिशम का परणाम है हर्याणा की ये जीत नद्या जी और हर्याणा की टीम के प्रयासों की जीत है हर्याणा की ये जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुक्ष मंत्री जी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हरियाना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हरियाना की जनता ने नया इतिहास रच दिया है शायद आप लोगों को पूरी जानकारी नहीं होगी हरियाना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्वजों ने इस राज्ये का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्ये के नेता ऐसे होते हैं जिनको पूरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हरियाना के इन दिग्वज नेताओं का नाम पूरे देश में चर्चा में रहता था हरियाना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हरियाना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हरियाना के लोगों ने जो किया है वो अभूद पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कारेकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारेकाल पुरा करने वाली किसी सरकार को हरियाना में फिर से मोका मिला हो ये भारतिय जनता पार्टी को तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढ़ाई बलकि हमें सीटे भी जाजा दी है और वोट्षेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हरियाना के लोगों ने छप पर फाड़ कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी साथियों भाजपा दुनिया का सिरफ सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे जादा दिलों में भी बसी हुई है हर्यागा में जनता ने विकास के मुद्दे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेस के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्द प्रदेश की जनता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आशिरवात बनाए हुए अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज ठापित करने वाली भाजपा एंडिय की सरकार को लोग बार बार मोका दे रहे असम, त्रिपुरा और उत्राखन में लगातार डोटतम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबार आये थे करिब 13 साल पहले 2011 में असम्न उनकी सरकार लोटी दिबागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जानकर के हिरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राज़े है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले महां थी कहीं पर 50 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी 50-50-60 साल से वो सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निका दिया कॉंग्रेस को गुसने नहीं दिया बेश के जाधातर राज्य के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बॉड लगा दिया पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका दिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाउंग पर लगाने से नहीं चक्ति आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे एक कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई है जो लोग चांदी नहीं सोने का चंबच मुह में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइल स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है ये कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछडों पर सबसे जादा अक्चाचार किया है ये कॉंग्रेस है जिसने उन्हें इतने दसकों तक रोटी पानी मकान से बंचित रखा ये वो लोग हैं जो सौ साल बाद भी सत्ता मिलने पर कभी किसी तो इनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी द्यारी देने से साफ इंकार कर दिया आफ़ा उन्होंने दलीतों और पिछणों को भी अप्मानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो दंके की चोट पर कहा कि वो आरक्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछणों का आरक्षन खीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाही लगातार आग लगाने की कोशिस कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याना के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोशिस हुई क्या क्या प्रपेस्ट नहीं किये गए लेकिन इस समाज में भी इस सडियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को बढ़काया इस साजिस को भी हर्याना के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूप संदेश दे दिया है ये देश विरोधी पॉलिटिस्ट नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुड़ होकर वोट दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोट दिया देश भक्तों को माटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के बिरुद बाती बाती के सडियंत्र चल रहे है भारत के लोगतंत्र को भारत के अर्थतंत्र को बारत के सामाजिक ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर रास्तिय साजी से हो रही है आज मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी के नेत्र तुमें राजसरकार साइबर सुरक्षित उत्राखंड बनाने के लिए कई मोर्चों पर काम कर रही है साइबर सुरक्षा के मजबूत तंत्र से साइबर अपराधियों की धरपकड में तेजी आई है साइबर अपराधों से निपटने के लिए देहरादून और रुद्रुपर में दो साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन बनाए गए हैं इसके अलावा सभी जिलों में साइबर सेल स्थापित की गई है आजकल साइबर अपराधी, डिजिटल अरेस्टिंग, AI वोईस क्लोनिंग जैसे आधुनेक तरीकों से साइबर ठगी को अंजाम दे रहे हैं मान लीजिए आपको कोई कॉल आती है और कहा जाता है आपका पार्सल पकड़ा गया है या आपके अकाउंट से गैर कानूनी लेन देन हुआ है वीडियो कॉल में अपराधी का बैग्राउंड किसी पुलिस स्टेशन की तरह दिखता है डर दिखा कर अपराधी आपको घर में ही क्याद कर देता है जिसे अपराधी डिजिटल अरेस्ट कहते हैं याद रखें कानून में डिजिटल अरेस्ट जैसा कोई शब्द नहीं होता पुलिस या कोई एजनसी आपको कॉल पर अरेस्ट की धंकी नहीं देते लेहाजा डर या धंकी भरी ऐसी बातों पर कभी यकीन न करें कई बार साइबर अपराधी AI वोईस क्लोनिंग के जरिये आपके किसी परिचित की मिलती जुलती आवाज में आपसे बात कराते हैं उसके एरेस्ट होने या फसे होने की बात करके आपसे पैसे एंठ लेते हैं इसलिए अपराधियों के जहासे में आने से पहले अपने परिचत को फुद कॉल करके पुष्टी जरूर करें पैसा दोग ना करने विदेश में नौकरी दिलवाने जैसे लालच में कभी न फसें किसी अंजान नंबर से आई वीडियो कॉल को कभी रिसीव न करें वाटसैप, इमेल या SMS में आई किसी भी अंजान लिंक को क्लिक न करें गैर जरूरी अप्स डाउनलोड ना करें किवल वेरिफाइड सोर्स से ही अप डाउनलोड करें पासवर्ड, OTP एवं अन्य गोपनिय जानकारियां किसी से साजहन ना करें पासवर्ड मजबूत रखें और समय समय पर बदलते रहें अगर आप साइबर अपराद के शिकार हो जाते हैं तो बिना देरी किये टॉल फ्री नंबर 1930 पर शिकायत दर्ज कराएं साइबर क्राइम पर करें प्रहार, बने जागरुक रहें होशियार साजियों, कॉंग्रेस एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर करते हो नफरत करते हो, अपनी राष्ट्रिय संस्ताव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं कॉंग्रेस उस हर चीज की छबी को दुबिल करना चाहती है देश का चुनावायो हो, देश की सेना हो, हमारी पुलीस हो देश की न्याई पाली का हो, कॉंग्रेस हर संस्तापर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा, लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दौरान भी, ये लोग, इनको सहियोगी दल, इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कॉर्ड गए, सुप्रिम कॉर्ड तक गए, और किस लिए, ताकि ये लोग, चुनाव आयोकी सम्मेधानी निस्पक्ता पर, बच्टा लगा सके आज उन्होंने ऐसा ही काम किया है, आज भी कॉंग्रेस ने देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश की है कॉंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है, कि हमारी संस्ताओं की निस्पक्ता पर सवाल उठाए, उसकी प्रतिश्चा पर आगात करे कॉंग्रेस की यही आदत रही है, कॉंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी कर्तूतें करती आ रही है साथियों, जम्मु कस्पी पर इस बार हुआ चुनाओ, कई माईनों में त्यासिक रहा है वहां भारत का संविधान पूरी तरसे लागू होने के बाद ये पहला चुनाओ था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओ में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टिकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूरती से खिला है खिल खिलाया है जिस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नमबर में बोट डाले वो हर हिंदुस्तानी के दिल को खुश करने वाला है हमारा जम्मु कश्मीर कर्फियो और अलगाववा के कालखन से बाहर निकल रहा है 1947 के बार पहली बार हमारी सरकार ने जम्मु कश्मीर में BDC के चुनाव कराए आज पहली बार प्रशाशन के हर स्तर पर फिर चाहे वो विदायक हो BDC हो BDC हो हर स्तर पर अब जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जम्मु कश्मीर में संविधान की स्पिरिट और उसकी मर्यादा की पुनप्रतिश्ठा टी है बाबा साब अंबेर करको इससे बड़ी स्तर धांजली क्या होगी साथियो मैंने विश्चित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ किसान युवा महलाए और गरीब जम्मु कश्पीर हो या हर्याना हम विकास को इनी चार धारों के चार संभों के बल्बुते पर देश को विश्चित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्रिक्ता है हर्याना के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे है मुप्त इलाज की सुविधा से लेकर नल से जल और पक्के घर तक हर्याना के गरीब परिवारों को अनेक सुविधाएं मिली है अब हर्याना की भाजपा सरकार गरीब कल्यार के काम को और अधिक गती देगी साथियों हर्याना तो क्रिशी के मामले में देश के अग्रनी राज्यों में शामीर है हर्याना की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लख सेड़नम साफ है भाजपा सरकार हर्याना की किसानों की उपज को दुनिया के बाजपारों तक पहुंचाना चाहती है बाजपा जैसा यहां का मोटा राज स्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुंचे यह हमारी प्रतिवधता है हर्याना खाने के तेल में आत्मन निर्भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्याना के तिलहन किसानों को भी ज्यादा लाब होगा साथ यह हर्याना के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाए माने सर में मैनिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुग्रांद के स्टार्ट लप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब धुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी छेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नौजवानों के भुमी का बहुत बड़ी रहना वाली है किसलिए हर्याना में स्पोर्ट ये इंफ्रास्रेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपा ने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलप्मेंट आज देश का मिजाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटिओं के ससक्तिकरान से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के रुपे देश को नेत्रुत्व दिया है अब हर्याना में हजारों लगपती दिदी और ड्रोन दिदी बनाने वाले है लाडों लक्ष्पी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुप्त बहुत लाभ होने वाला है जब मात आए बैने आर्थिक रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लाभ पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा बेश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वो परिरक्पी है नेशन फ़र्स्ट भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबद्ध है केंद्र हो या पिर हर्याना इन दस सावों में भाजपा की सरकार पर ब्रस्टाचार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है वैसे ही हर्याना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रस्टाचार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ पर सिर्फ समर्पर भाव से जनता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हर्याना के मुख्यमंत्री बाई नायव सैनी जी और पुर्व मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारिप करता हूँ भरपूर पसंसा करता हूँ उन्होंने हर्याना के विकास के लिए बहुत मैनत्री है साथियों जब जनता ऐसे काम को फुट्साइट करती है नेक नियत और अच्छी निती को सराती है तब काम करने की उर्जा भी दोगुनी होती है हर्याना ने भाजपा सरकार को फुट्साइट किया है जम्मु कश्मीर ने भी भाजपा को फुट्साइट किया है यह आशिरवात हमें और भी अतिक महनत कर लिए प्रेरित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु कश्मीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रजपा इससे बहुत बहुत साथ उबाद करता है आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील केपिटल बनाने के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मकसद करोडों लोगों को गरीबी से बहार निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पुरे देश को फिर ये भरोसा देता हूँ कि आने वाले पांच साल और तेज विकास के होंगे हर्याना विक्सित होगा जम्मु कश्वीर विक्सित होगा भारत विक्सित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हर्याना और जम्मु कश्वीर की जनता का अभार वेक्त करता हूँ आप सब कार्य करता होगा जितना अभिनंदन करूतना कम है देश के कौने कौने में आज भारतिय जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्ष को पार करते हुए भारतिय जनता पार्टी नहीं जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मूल में भाजपा के कार करता है भाजपा के कार करताओं का परिश्रम है बाजपा के कायर करताओं के त्याग तपस्या है और इसलिए विज़े के उस्सों में मुझे बार बार मेरे कायर करताओं की याद आना बहुत स्वाबावित है उनके प्रती अहोभाव व्यक्ता करना मेरा स्वाबावित मन करता है और इसलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिलाकर कदम से कदम मिलाकर लश्की और बढ़ते जाने वाले भारती जनता पार्टी कायर करता न रखने वाले है न ठकने वाले है और जुकने का तो सवाली नहीं होता है मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ अभिनंदन करता हूँ देश वाचियों को भी मैं उनके आशिर वाद के लिए प्रणाम करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद